रूस की राच्थानी मेक्सिको में एक आतमवादी हमला हुआ है इस हमले में 60 लोगों की जान चली गई है कर्व 145 लोग घायल हुए है आतमवादी संगठन आईएस आईएस ने इसके जिम्मेदारी ली है 23 मार्च को मेक्सिको के पश्चिम छोर पर स्थित कॉक्रिस सिटी हॉल में रूस के रॉक बैंड पिकनिक का कॉंसर्ट था इसे देखने कई लोग वहां पहुचे थे तब ही वहां कुछ लोग दर्शकों पर खुल्याम फाइरिंग करने लगे और उन पर बंबारी की बंबारी पहले से ही हॉल में चिप हुए थे सोशल मेडिया पर घटना की कई सारी वीडियोज वाइरल हो रही है बताते कि जिस हॉल पर हमला हुआ है वहां एक बार में करीब 6,000 लोगों के जमा होने की वेवस्ता है हमले के तुरंद बाद मौके पर सुरक्षा बलों के साथ घायलों की मदद के लिए 70 एंबुलेंस भेजी गई हमले की जिम्मेदारी आइस आइस ने ली है अपने टेलीग्राम चैनल पर उन्हों ने इसकी जान करें दी साथ ही बताया कि हमले को अंजाम देने के बाद घटना में शामिल आतमवादी अपने बेस क्याम वापस पहुच गए है अपया करेंगार को ख़ोर थना आतरी तरॉक गझम दे ला टूलेग्राम पृर्एटा।